हेलो दोस्तों दोस्तों यहाँ पांच रीजन है जिनसे dividend investing rental properties से बेहतर है। तो चलो शुरू करते हैं। Number five, dividend investing is easy. Dividend investing शुरुआत करने में बहुत आसान है और दूसरे टाइप के इन्वेस्टमेंट के मुकाबले में ये इन्वेस्टमेंट कई एडवांटेजेस देता है, जिसमें rental properties भी शामिल है। एक फायदा ये है कि शुरुआत करने में ये आसान है। डिविडेंड investing आप एक छोटी अमाउंट के साथ भी कर सकते हैं और उसके ऑपोजिट में rental properties में इन्वेस्टमेंट शुरू करने के लिए एक बड़ी अमाउंट की जरूरत पड़ती है और आपको प्रॉपर्टी मार्केट में एक्सपीरियंस भी होना चाहिए सक्सेस हासिल करने के लिए। इसके अलावा प्रॉपर्टी से रेंट इनकम के मुकाबले डिविडेंड्स एक ज़्यादा स्थिर और प्रिडिक्टेबल इनकम स्ट्रीम है, जबकि रेंटल इनकम और प्रॉपर्टी की प्राइस लोकल मार्केट के हिसाब से फ्लक्चुएट हो सकती है। लेकिन डिविडेंड अक्सर नियमित रूप से पेड आउट होता है, जिससे अपना फ्यूचर बनाने के लिए बजट बना सकते हो और प्लानिंग करने में भी आसानी होती है। इन कारणों के चलते dividend investing अक्सर rental properties से ज़्यादा एक्सेसिबल ऑप्शंस के रूप में देखा जाता है। नंबर फोर, आपको वीकेंड पर छुट्टी मिलेगी। एक रीज़न ये है कि dividend investing rental property से बेहतर है, क्योंकि आपको इस इन्वेस्टमेंट से वीकेंड में छुट्टी मिलेगी। स्टॉक मार्केट जो कि सिर्फ वीकडेज में ऑपरेट होता है और रेंटल प्रॉपर्टी इन्वेस्टर को चौबीस बाई सेवन के लिए कॉल पर अवेलेबल होना पड़ता है। किराएदार किसी भी टाइम पर कोई भी परिस्थितियों के बारे में आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये कॉल किसी भी टाइम पर आ सकता है और वो कॉल आपके वीकेंड के प्लानिंग को बिगाड़ भी सकता है। अब नेक्स्ट है नंबर थ्री, लोकेशन। लोकेशन के अनुसार देखा जाए तो dividend investing ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, क्योंकि rental properties इन्वेस्टमेंट में आप एक स्पेसिफिक जियोग्राफिक एरिया से बंध जाते हैं। अगर आप देश के किसी और जगह पर मूव या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये rental properties को खरीदने और बेचने में बहुत ज़्यादा मुश्किलें आ सकती है। लेकिन डिविडेंड स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप दुनिया के किसी भी जगह पर बनी हुई कंपनी में आसानी से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। डाइवर्सिफिकेशन आपको रिस्क कम करने के लिए और रिटर्न बूस्ट करने के लिए हेल्प करता है। इन कारणों के चलते कुछ लोगों के लिए dividend investing rental properties के मुकाबले एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। Number two, cancel rent. Landlord के लिए बहुत बुरा हो सकता है जब रेंट कैंसिल करना पड़ता है। पहले ही कई किराएदारों और मकान मालिकों के बीच अच्छे संबंध थे, लेकिन कई मुश्किलों के चलते ये संबंध भी खराब हो गए हैं। जब पेंडेमिक आता है तब वही किराएदार जो पहले भरोसा करने लायक इनकम प्रोड्यूस करते थे, उनको अब अपने किराया और दूसरे खर्चों को चुकाने के लिए भी मुश्किलें आ रही है।
और ये रियल एस्टेट इन्वेस्टर्स को स्टिकी सिचुएशन में डाल सकता है। कई बार तो खराब किराएदार को कुछ प्रॉपर्टी के ओनर्स निकाल भी नहीं पाते। कई कई बार तो प्रॉपर्टी के ओनर लीगल सिचुएशन में भी फंस जाते हैं। Dividend investing ज़्यादा सेफर ऑप्शन हो सकता है और इसमें इन जैसी प्रॉब्लम्स फेस नहीं करनी पड़ती। लेकिन हाँ, बिजनेस के पास एबिलिटी होती है कि उनके डिविडेंड को कम या फिर बंद कर सकते हैं। लेकिन आप एक कंपनी के फाइनेंशियल को रिसर्च करके देख सकते हैं कि उनका डिविडेंड कितना सेफ है। अब मेन और लास्ट नंबर वन की ओर बढ़ने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल बटन दबा देना ताकि आपको और ज़्यादा मनी मेकिंग वीडियो मिलती रहे। Number one, the exit strategy. दोनों इन्वेस्टमेंट, डिविडेंड इन्वेस्टमेंट और रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट में अपने लाभ और अपने नुकसान होते हैं, लेकिन डिविडेंड स्टॉक इन्वेस्टमेंट से एग्जिट होना ज़्यादा आसान होता है क्योंकि शेयर्स आसानी से बाय और सेल कर सकते हैं। इन्वेस्टर्स बहुत जल्दी शेयर को छोड़ भी सकते हैं अगर उन्हें इसकी ज़रूरत पड़ती है तो। उससे उल्टा रियल एस्टेट में सेलिंग करने की प्रोसेस में महीने भी लग सकते हैं और इसमें एक प्रॉपर्टी एजेंट की हेल्प लेनी ही पड़ती है। और इसके सामने इन्वेस्टर्स के लिए डिविडेंड स्टॉक से एग्जिट करना बहुत आसान हो सकता है। तो ये थे पांच रीजंस जिसमें डिविडेंड इन्वेस्टमेंट ज़्यादा अच्छा है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट के सामने। तो दोस्तों, अच्छे डिविडेंड स्टॉक ढूंढ के आप पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हो और सक्सेसफुल हो सकते हैं। इसको इजीली बाय और सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.